सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफिश एपिसोड में और लेके आए हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्निउस तो चलिए शुरू करते हैं दिस वीडियो इस ब्रॉट तो यू बाई फोन रेस्क्यू चेक डिस्क्रिप्शन फर मोर इन्फरमेशन तो यहां पर घुमेंगे फिरेंगे नाचेंगे गाएंगे काम करेंगे और क्या और इस बात पर लाइक बनता है तो पहला अपडेट है वो निकल गया था अब यह बहुत ही कमाल की निउस को लेके जहां पर अनौन्स कर दिया गया है UFS 3.0 स्टैंडर्ड स्टोरेज के लिए यानि कि दोस्तों अगर आपके mobile phones जो अगरे के अंदर स्टोरेज जो बहुत ही slow है ऐसे में आपके games अटकते हैं applications आपके होती है hang तो अब अगर आगे चलके आने वाले हैं UFS 3.0 वाले phones जहां पर बहुत ही कमाल यहां पर 11.6 Gbps और अगर तोस्तों यहां पर कामे ले सकते हैं दो lens तो बन जाएंगी speed बढ़के हैं यहां पर 23.2 Gbps और यह उने वाला है full duplex तो UFS 2.1 के बाद में आगया है UFS 3.0 इन फाक दोस्तों यहां पर इसको काम में ले सकते है cell driving cars में जहां पर जो temperature range है वो होने वाली है इसके अंदर minus 40 degree centigrade से लेके plus 105 degree centigrade तक याना कि किसी भी ताफमान में जो storage है वो बहुत ही बढ़िया काम करेगी तो अगला update निकल के आता है वो है यहां पर मीजू के 15 plus upcoming phone को लेक जो हो गया है लीक भईया दिखरी है यहां पर live photos phone कैसे होगा आगे से और पीछे से सामने जो है वो bezel अल्मोस्त नहीं है बस उपर एक्दम सीधी सीधी bezel है अच्छी बात है कि मीजू ने आपर apple की नकल नहीं करी वरना वो दोनों तरफ दो सींग निकाल देता phone के side में यहां बिटकोइन जो ले रहा है हिच कोले भईया प्राइस रिदम कम जादा हो रही थी सिर्फ इसी बात को लेके कि कहीं वो कोरिया में बैन नहीं हो जाए तो यहां पर साउथ कोरिया में बिटकोइन जो बैन नहीं होगा लेकिन government करेगी उसको regulate मतलब फुर रखी की नज़र के बिटकोइन की उपर या किसी भी क्रिप्टो करणसी की उपर तब हम बात करते है कि कौन कितना कमाता है कौन कितना इंवेस्ट करता है दूसरे बज़र कला update वो निकल के आता है Google की तरफ से और यहां पर बैया अभी जो गूगल काम में लेने वाला है अपने AI सिस्टम्स को बताने के लिए कि जो फ्लाइट से वो डिले होगी या नहीं होगी मतलब एवरेज को देखते हुए फ्लाइट के हिस्टरी को देखते हुए उस दिन के रश को देखते हुए गूगल आपको पहली बताते है कि जो फ्लाइट है वो डिले होने वाली है और यहां पर आपको और जो fares दोस्तों उत्या लगले category के, चाहे वो सस्ते वाले हों, चाहे दोस्तों वो normal वाले हों, चाहे आप कहीं पर प्रोगमर कुछ पर्चेस करते हों, फिर चाहे वो economy हो, business हो, first class वगरे हो, यह आपको बताने वाला है कि वह यह आपको क्या कर मिलते है exact difference, उस specific flight में, इन सभी fares के बीच में, तो फिलहाल तो इस system हालगी US में है, अगर इंडिया में आएगा तो शायद आपका flights के experience होड़ा सा और बहतर होने वाला है, तो उसरों अगले update निकल के आता है, वो है यहाँ पर नूरो की तरफ से, और यह एक बहुत ही ऐसा कमाल का self-driving वाला दूसरों system, जो कि समान को carry करता है, यहाँ पर इंसान नहीं बैठेंगे, यहाँ पर आप टोकरी के नितर दो आपको जो समान रखना है, और बाद में उस लो जाएगा चलता हुआ, आजाएगा उसकी delivery complete, तो ऐसे में आप अपने खुद अपने घर में इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हो, hotels में इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हो, और यहाँ पर इंफैक्ट आपकी गली के कुर्वी दुकान वाला है, वो भी इसमें सावान डाल के आपके घर तक पहुँचा सकता है, maybe in future, यह आता है Xiaomi की तबेले से और यहाँ पे 1 February को Xiaomi कुछ camera centric device शायद launch करने वाला है उसके भी आते है leaks दिखते हैं उसको क्या आता है अपडेट Xiaomi की तरफ से 1 February को दूसरों अगले अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे NASA की तरफ से जहाँ पे 13 साल पुरानी खोई हुई एक सेटलाइट जो है वो NASA को दुबारा मिल गई है हो गया यहाँ पे संपर्क स्थापित अब भी वो सेटलाइट कुछ काम आएगी के नई आगी वो तो नहीं मलूम लेकिन यहाँ पे दोस्तों आसमान जो है ना उसके अंदर यहाँ से अपने को दिखता नहीं है लेकिन अगर आप जाके देखो यह कभी उपर तो बहुत सारा दोस्तों कच्रा घूम रहा है सेटलाइट बहुत ज्यादा है और ऐसे भी डर हमको यह सताता है कि अगर हम बात करते हैं आगे जाके मंगल पे जाने की और घूमने फिरने की तो तब तक क्या वो उस कच्रे को अगर हमने कंट्रोल नहीं किया तो हम उस कच्रे के आरपार उपर मंगल तक साही सलामत ठीक तरीक से पहुंच भी पहाएंगी या नहीं अगले अपडेट निकल के आता है वो यहाँ पे सामसंग की तरफ से और सामसंग ने बिलकुल भईया कर दिया एकदम कन्फर्म की 2018 में जो फोल्डेबल फोन है वो आने वाला है मतलब आने वाला है इसकी टेस्टिंग जो है अगले अपडेट निकल के आता है वो यहाँ पे आईफोन SE2 के लिए फोन जो है वो आने वाला है जहाँ पे जो डिजाइन होगा वो होगा आईफोन 10 जैसा सामने की तरफ से अल्मोस्ट बेजल लेस उपर मिल जाए वो प्यारी सी नॉच लेकिन यहाँ पे फोन में वायरलेस चार्जिंग ना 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 यहाँ पे आपको सामने की तरफ वो 3D वाले उप्शन भी नहीं मिलेंगे एनिमोजी वाले और वो पोट्रेट मोड वगरे वगरे क्योंकि अगर आईफोन SE2 में यह आ गया यहाँ पे गूगल स्टेशन जितने भी है रेल्वी स्टेशन दोस्तों उनको करने वाला है कवर लेकिन फिलाहल के लिए निकल के आगे स्टेशन से बाहर और यहाँ पे पूने में 150 होट स्पोट्स दोस्तों जो है वो गूगल वाइफाई अगला अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे गूगल की दरब से जहाँ पे गूगल ने 2017 में 7 लाग Android आप्स को उस तो हटा दिया प्ले स्टोर से और कर दिया 1 लाग developers को blacklist क्योंकि यहाँ पे जो आप्स थी वो या तो कुछ नकल थी या एकदम जूटी थी बखवास थी वायात थी जो भी था तो यहाँ पे गूगल जो है वो इसके इंदर भी अपने कामें लेने वाला है जहाँ पे गूगल बोलता है कि भाईया हमने बहुत सारे कचरा साफ किया है कचरा अगर YouTube से भी साफ हो जो बहुत सारी टेड़ी बेड़ी वीडियोज है कि बाल बढ़ेंगे इतने की काटते रहे जाओं कि पता दी क्या क्या तो शैद आएगा और बजा फिलहाल के लिए Android की जो एपस है वो तो थोड़ी बहुत क्लीन हो गई है तो अगले अपडेट निकल के आता है अब है फेस्बुक की तरफ से और जहां पे हम एक तरफ बात करते रहा है चड़र रहा है फेस्बुका प्रस्ते अर्ट जहां पको मालूम नहीं है क्रिप्टो करता हूं थे जबॉता दोखा चार पांच का दसपन नहीं क्या क्या तो at least अगर वो जो bogus ads है वो अगर मिटेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा तो facebook उनों करने वाला band जहां पर यह जो ads है यह बोले बाले जो उसको अपने जाल में वहाँ पर ले के आते हैं वेब साइट पे payment करवा देते हैं और बाद ने फिर होता कुछ है नहीं पैसे आपको जाते हैं जीरो तो अच्छी बात है कि facebook उनको थोड़ा बहुत काबू कर रहा है दूसरों अगला update निकल के आता है वो यहाँ पर Google Assistant की तरफ से और यहाँ पर गूगल एसिस्टेंट है वो अभी आपसे बात कर सकता है हिंदी में यानि कि आप अगर हिंदी बोलोगे तो वो समझ जाएगा यह दोस्तों कुछ कुछ सेम है जिसकि Google एलो में था पहले के टाइम पे लेकिन अभी के लिए यह काफी limited queries यह सवाल कर सकता है आप पूच सकते हैं कि भारत का प्रधान मंतरी कौन है आप पूच सकते हैं कि टेक्निकल गुरूजी कौन है आप पूच सकते हैं कि आज का मौसम कैसा है आप पूच सकते हैं कि अमिता बच्चन की उमर क्या है मतलब बहुत सारे दुसनों सवाल है वो आप पूछ सकते हैं जवाब है वो को मिल जाए गूल एसिस्टेंट से ट्रैक करके देखो क्या पता सही जवाब मिल जाए दुसरों अगला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पे सैमसंग की दरफ से जहाँ पे सैमसंग की चिप डिविजन को हुआ है भगया इस साल रिकॉर्ड प्रॉफिट मोवाइल डिविजन को प्रॉफिट नहीं हुआ इतना क्योंकि यहाँ पे जो पैसा दोस्तों भी दोस्तों काफी आड्स करता है तो बस यही था कि वहाँ सैमसंग बोला कि हाँ हमने जो अर्निंग्स है वो बहुत दबा के करी बस थोड़ी सी कम करी विकॉस हमने मार्केटिंग के इंदर भी काफी खर्चा कर दिया तो यह दोस्तों सारे आज की अपडेट्स मुझे उम अब तक के लिए बस इतना ही दोस्तों फलाल अभी के लिए तो करते हैं बाय बाय टाटा गुड नाइट जैहंद वंदे मात्रम